हाय फ्रेंड्स, मैं कृति और ये कुछ इस तरह का एक सुंदर सा पैटर्न लेकर आई हूँ। ये लेडीज़ कार्डिगन्स में, बेबी स्वेटर्स में, शॉल्स में, scarf में, सभी तरह के प्रोजेक्ट में बहुत अच्छा लगता है। अगर जेंट्स में हम सिर्फ इतना एक पोर्शन डालें तो भी बहुत खूबसूरत लगने वाला है। तो बेसिकली knitting जो है वो चॉइस का बेसिकली काम है, एक आर्ट है जो आर्टिस्ट अपने दिल से करते हैं। तो आपको जिस भी तरह से ये प्रोजेक्ट यूज़ करने में लगे उसे प्लीज़ करें। चलिए मैं स्टार्ट करके बताती हूँ। ये बारह सिलाइयों में कंप्लीट होने वाली डिज़ाइन है, बारह सिलाइयों में ये कंप्लीट होगी। के लिए जो फंदे रिक्वायर्ड लगेंगे वो 14 के मल्टीपल में होंगे और साथ ही में दो फंदे एज के एक्स्ट्रा में लगाएंगे। तो चलती हूँ, उसके लिए दो पैटर्न के लिए मैंने ये डाला हुआ है डिज़ाइन के लिए फंदे और दो फंदे एक्स्ट्रा में, चौदह दूनी अट्ठाईस फंदे और ये दो फंदे एक्स्ट्रा माने तीस फंदे मैंने इसमें डाल रखे हैं। फर्स्ट पहला सिलाई, पहला फंदा हम उतारेंगे कुछ इस तरह से, दूसरा फंदा हम उल्टा बुनेंगे, फिर पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार और एक पांच। पांच फंदे सीधे बुन के हमें दो फंदे उल्टे बुनने हैं, सॉरी तीन फंदे हमें उल्टे बुनने, एक दो और ये तीन। तीन फंदे उल्टे बुनने के बाद फिर पांच फंदे हमें सीधे बुनने हैं, वन टू थ्री। मेरी निडल की आवाज़ बहुत ज़्यादा कर रही है, आपको डिस्टर्ब करना तो नहीं कर रही, पता नहीं। तीन चार और एक पाँच, ये पांच फंदे हमने इसको सीधे बुन लिए। आपसे इस दोबारा से पैटर्न शुरू करते हैं। एक फंदा उल्टा बुनेंगे, पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, एक दो और तीन, और फिर पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पांच फंदे सीधे। ये आखिरी फंदा एच का आखिरी फंदा उल्टा और ये एच का एक फंदा। इस तरह से ये मेरी पहली रो कंप्लीट हुई। सेकंड रो जो है बिल्कुल जो फंदे जैसे नजर आ रहे हैं उन्हें वैसे बुनेंगे सेकंड रो में आप।
मैंने इसमें निडल चेंज कर दी थी ताकि आपको ये आवाज़ जो कर रही थी वो डिस्टर्ब ना करे। चलिए थर्ड रो स्टार्ट करते हैं। पहला फंदा उतारेंगे, दूसरा फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर पांच फंदे सीधे बुनेंगे जैसा कि हमने फर्स्ट रो में किया था। बिल्कुल सेम ये वाली लाइन है। तीन फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये पहला रिपीटेशन कंप्लीट। सेम दूसरा है, पांच फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे। इस तरह करेंगे और हम अपनी थर्ड रो कंप्लीट करके फोर्थ रो जो फंदे जैसे थे उल्टे वाले उसे बिल्कुल वैसा का वैसा बुनेंगे, क्योंकि फोर्थ रो में हमें कुछ करना नहीं है, जो फंदे जैसे नजर आ रहे हैं वैसे। फिर मैं आपको बताती हूँ फिफ्थ रो में कैसे करेंगे। आइए फिफ्थ रो करते हैं। फिफ्थ रो में पहला फंदा हम सीधा उतारेंगे, दूसरा फंदा हम उल्टा बुनेंगे, उल्टा बुनेंगे। फिर ये जो फंदे हैं हमारे दो, एक फंदा, दो फंदा और ये तीन फंदा सीधा बुनेंगे। फिर ये चौथा फंदा उतारेंगे, पांचवें फंदे को निट करेंगे और चौथे को उसके ऊपर से पास ओवर कर देंगे। छठा फंदा हम उल्टा बुनेंगे, सातवें के लिए यार्न ओवर करेंगे। फिर ये जो फंदा सेंटर वाला है उसे सीधा बुनेंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये उल्टा बुनेंगे। फिर ये जो दो फंदे नजर आ रहे हैं हमारे आगे वाले, इन्हें शेप इनका चेंज करते हुए, साइड चेंज करते हुए दो का एक करेंगे। यहाँ हमने दो फंदे घटाए तो यार्न ओवर करके हमने दो फंदे बढ़ा दिए। अब तीन फंदे हम सीधे करेंगे। ये पहला रिपीटेशन कंप्लीट हुआ है। दोबारा से दिखाती हूँ। एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे, एक स्लिप नेट एंड पास, एक उल्टा, यार्न ओवर, एक सीधा, यार्न ओवर, एक उल्टा। ये फिर टू टुगेदर एक तरफ से करते हुए इनको, इनका साइड टू टुगेदर, फिर तीन सीधे। छठी सिलाई जो फंदे जैसे नजर आ रहे हैं उन्हें वैसा बुनेगा और जो यार्न ओवर्स हैं वो पर्ल वाइज उल्टे उल्टे बुनेंगे।
छठी सिलाई कंप्लीट है। सेवेंथ सिलाई के लिए करेंगे, पहला फंदा हम उतारेंगे, दूसरा फंदा हम उल्टा बुनेंगे, फिर यहाँ पर दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, दूसरा नेट करेंगे और इसके बाद पास ओवर कर लेंगे। फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, यार्न ओवर करेंगे, यहाँ तीन फंदे सीधे होंगे, एक, दो और तीन। फिर यार्न ओवर, फिर एक नेट, फिर ये दोनों फंदों को हमें डायरेक्शन चेंज करते हुए दो का एक करना होगा, टू टुगेदर, और फिर ये दो फंदे हमारे सीधे। इस तरह करके ये मेरा सेकंड फर्स्ट रिपीटेशन कंप्लीट हुआ। सेकंड के लिए करते हैं पहला नेट, वो पहला पर्ल, पहला पर्ल करने के बाद दो फंदे सीधे, एक स्लिप करेंगे, नेट करेंगे, पास ओवर करेंगे, यहाँ पर एक उल्टा बुनेंगे, यार्न ओवर करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर यार्न ओवर, एक पर्ल उल्टा, इन दोनों की डायरेक्शन चेंज करेंगे इस तरह से और उनको दो का एक। डायरेक्शन हमेशा चेंज कीजिएगा क्योंकि उससे उसके जो साइड्स के कर्व आते हैं बहुत खूबसूरत आता है। इस तरह करते हुए ये कंप्लीट करेंगे सेवेंथ रो। एट्थ रो में जो फंदे जैसे नजर आ रहे हैं उन्हें कंप्लीट करें। नाइन्थ में बताती हूँ। ये हमारी नाइन्थ रो है। पहला फंदा हम उतारेंगे, दूसरा उल्टा बुनेंगे, तीसरा नेट करेंगे, फिर चौथा स्लिप करेंगे, पांचवा नेट करेंगे और इसके पास पास ओवर कर देंगे, फिर उल्टा बुनेंगे फंदा और यहाँ पर फिर से यार्न ओवर करते हुए पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और एक पांच, पांच फंदे सीधे बुनने के बाद एक यार्न ओवर करेंगे, फिर एक उल्टा बुनेंगे और ये दोनों फंदों को हमें अपने डायरेक्शन चेंज करके दो का एक करते हुए कर देंगे और एक फंदा सीधा। इस तरह से पहला पैटर्न कंप्लीट है। मैं दोबारा से दिखाती हूँ। एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक स्लिप नेट पास, एक उल्टा, यार्न ओवर, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और एक पांच फंदे सीधे हमारे, यार्न ओवर, पर्ल, इन दोनों का डायरेक्शन चेंज करेंगे और ये हम नेट कर देंगे। एक ये knit, purl and purl, last वाला एज का। ये मेरी नाइन्थ रो कंप्लीट हुई है। टेंथ रो में जो फंदे जैसे होने वैसे बुने, इलेवेंथ में बताती हूँ।
Tenth row complete, eleventh है ये रो और इसमें देखिएगा पहला फंदा हम उतारेंगे एज का, दूसरा उल्टा बुनेंगे और फिर ये जो दो फंदे हैं इन्हें एक स्लिप करेंगे, दूसरा नेट करेंगे और इसे पास ओवर करेंगे। फिर ये उल्टा बुनेंगे, यहाँ यार्न ओवर करेंगे और सात फंदे हमें सीधे बुने, एक दो तीन चार पाँच छ और एक सात, सात फंदे सीधे बुनेंगे, यार्न ओवर करेंगे, अगला फंदा उल्टा बुनेंगे और ये दोनों फंदों को डायरेक्शन चेंज करते हुए हमें दो का एक करना है, कुछ इस तरह से। ये मेरी ये रिपीटेशन कंप्लीट हो गई है। अब आपने ये सेकंड देखना है, पहला फंदा उतारेंगे, वो उल्टा बुनेंगे, इसमें से पहला फंदा उतारेंगे, दूसरा निट करेंगे, इसके ऊपर से पास ओवर कर देंगे, फिर ये उल्टा बुनेंगे, या यार्न ओवर, सात फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छ और एक सात फंदे सीधे, यार्न ओवर, एक उल्टा, इन दोनों की डायरेक्शन चेंज करेंगे और इसे हम बुन देंगे उल्टा, सॉरी दोनों को एक साथ, फिर आखिरी उल्टा और ये उल्टा, इस तरह करेंगे। ट्वेल्थ रो आप अपने आप कंप्लीट कीजिए। ट्वेल्थ रो कंप्लीट करने के बाद ये कुछ इस तरह से नजर आता है, इस तरह का पैटर्न है, खूबसूरत सा। ये कुछ इस तरह से पैटर्न नजर आ रहा है, खूबसूरत पैटर्न है। आपको ये पैटर्न पसंद आया हो तो आप प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और अगर आपको पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करके ज़रूर बताइएगा। कुछ इस तरह का प्यारा पैटर्न है। Thank you for watching. Happy knitting.